नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ स्रिष्टी श्रिवास्तम फिल्म टिटिक के आरके को गिरफतार कर लिया गया था जहां धीरे धीरे उनके मुश्किले भी बढ़ रहें उन पर आरोप पर आरोप लगे थे यह तो आप सब जानते हैं कि के आरके ट्विटर पर कितने आक्टिव रहते थे और यही वज़त थी जिसके कारण उन्हें जेल जाना पड़ा लेकिन अब उनके ट्विटर अकाउंट से ट्वीट किया गया है और उस ट्वीट से यह दावा किया जा रहा है कि वो के आरके ने किया है इसके बाद से यह सवाल भी उठ रहा है कि क्या के आरके जेल से छुट गए है रहा हो गए है अब क्या सच्चाई है क्या पूरी बात है चलि आपको बताते हैं और साथ साथ ये भी बताएंगे कि इतने दिन बाद उनके नाम से ट्वीट करने पर जनता क्या कुछ कह रही है दरसल क्यारके विदेश से कई विवादे ट्वीट करते थे और विदेश में रहने के कारण वो बचे रहते थे लेकिन जैसे ही क्यारके की कदम भारत में पड़े, पुलिस ने उन्हें दबोश लिया क्यारके मुंबई एरपोर्ट पर पहुचे और वही से उन्हें गिरफतार कर लिया था इसके बाद क्यारके को मुंबई पुलिस थाने ले गई और इनके नामदर्श कई मुकदमों के आरोप में उन्हें गिरफतार कर लिया गया अब उनके ट्विटर अकाउंट से एक ट्वीट किया गया है जिसमें गुट्से वाले इमोजी के साथ लिखा गया है मैं अपने प्रतिशोत के लिए वापस आ गया हूँ अब इस ट्वीट को देखकर ये कहा जा रहा है कि ये क्यारके ने किया है क्योंकि उनकी आईडी से खुद ये कहा जा रहा है लेकिन आपको बता दे क्यारके के जेल से छूटने के फिलाल कोई ख़बर नहीं आई है इसलिए हमारा चैनल इस ट्वीट की कोई पुष्टी नहीं करता है अब आपको बताते हैं कि जनता इस ट्वीट पर क्या कुछ कह रहे है एक यूजर ने लखा है जेल का रिव्यू दो भाई, कितने स्टार्ट दोगे दूसरे उजर ने लखा लव यू सर, विलकम बाग, वी आर विट यू आलवेज एक और उजर ने तो लिख दिया है ब्रहमास्तर का रिव्यू पाने के लिए मैं बहुत दिन से इंतिजार कर रहा जल्दी से रिमूज कीजिए एक और उजर ने लखा है करन जोहर ने ही अंदर कराया था कभी भूलना नहीं आपको पता दे है अभी कुछ दिन पहले क्यारके के काउंट से दो और ट्वीट किया गये थे लेकिन एक ट्वीट के बेटे ने किये थे और लिखा था मैं हूँ क्यारके का बेटा फैजल कमाल मुंबई में मेरे पता को माणने के लिए कुछ लोग प्रतारिस कर रहे हैं मैं अभी लंडन में रहने वाला 23 साल का हूँ मुझे नहीं पता कि मैं अपने पता की मदद कैसे करूँ मैं अनुरोद करता हूँ अभिशेक बच्चन, रितेश देश्ट देश्मुक तथा देवेंदर पडनर्वस जी मेरे पता की जान बचा लीजे मैं और मेरी बहन उनके बिना मर जाएंगे मता दे कियारके को जिस मामले में जमानत मिली वो वर्सोभा पुलिस द्वारा उनके खिलाब साल 2021 का छेटषाड का मामला है फिलाल इसे मामले में कियारके को जमानत मिली है वह अभी भी आक्टर अक्षे कुमार और फिल्म निर्माता राम गुपाल वर्मा के बारे में विवादिक ट्वीट के 2020 मामले में वोरी वाले मेडिस्ट्वीट अदालत के समक्ष उनकी जमाने स्याचिका लंबित है और अब ये ट्वीट क्या गया है फिलाल की आर्के के इस ट्वीट को आप कैसे देखते हैं कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएगा नमस्कार